Hello friends, welcome back to my youtube channel. आज हम Trouser की कटिंग करने वाले हैं। इसके लिए जो मैंने यहाँ पर कपड़ा है वो डबल फोल्ड में रख लिया है और यहाँ पर मैंने जो इसकी विड्थ है वो चौदह इंचेस ले ली है। उसके बाद मैंने यहाँ पर जो है दस इंच की यहाँ पर आसन का निशान लगा लिया है, क्रॉच एरिया, और यहाँ पर ढाई इंच का निशान लगा के इस तरह से दोनों निशानों को मैंने यहाँ पर मिला दिया है और यहाँ पर थोड़ी सी ऐसे गोलाई दे दी है। उसके बाद जो ये चौदह इंच का मैंने कपड़ा रखा था उसका हाफ यानी सेवन इंच पर मैंने नीचे मोहरी पर मार्क कर लिया है और जितनी मुझे मोहरी रखनी है, जैसे मैंने छः इंच रखनी है तो दोनों तरफ तीन तीन इंच का निशान लगा के और उसको ऐसे शेप दे दी है। आप इसको शेप पट्टी की हेल्प से भी दे सकते हैं, लेकिन मैं ऐसे ही इसको यहाँ पर ऐसे मार्क कर रही हूँ। अच्छा, जो ये Trouser की लेंथ है वो मेरी thirty four and half inches है, लेकिन जो यहाँ पर कपड़ा है वो मेरे पास थोड़ा कम है, इसलिए मैं यहाँ पर इसमें दो इंच की जो है ऊपर बेल्ट लग जाएगी और नीचे भी जो है ढाई इंच का मैं यहाँ पर एक पट्टी लगा दूँगी। इसी तरह मैंने दूसरी साइड से भी इसको Trouser को जो है शेप दे दी है और उसके बाद मैंने इसको सिंपली कट कर लिया है, देखिए इस तरह से। और यहाँ पर जो थोड़ा सा मैंने ऊपर जो है यहाँ पर ऐसे इस तरह से गोलाई दे दी है, इसको शेप दे दी है, क्योंकि यहाँ पर लेंथ जो है मेरे Trouser की थोड़ी कम पड़ रही है, इसलिए मैं यहाँ पर जो है ऐसे ढाई इंच का नीचे पट्टी लगाऊंगी और दो इंच की मेरे यहाँ पर बेल्ट लग जाएगी। अब मैं Trouser का बैक पार्ट कट कर रही हूँ। इसे मैंने जो फ्रंट पार्ट है सिंपली उसको डबल फोल्ड करके कपड़े के ऊपर बिछा लिया है और उससे डेढ़ डेढ़ इंच के दूरी पर मैंने इस तरह से निशान लगा लिया है, इस तरह से। और अब इसको मैं यहाँ से कट कर दूँगी। जो आसन है वो मैंने अभी यहाँ पर सेम ही रखा है फ्रंट और बैक पार्ट का, लेकिन जो इसके ऊपर मैं पट्टी लगाऊंगी, जो एक्स्ट्रा कपड़ा लगाऊंगी, उसमें मैं जो है इसका आसन बढ़ा के ले लूँगी। देखिए ये मेरा बैक पार्ट है, इसमें मैंने जो आसन है वो बीच में से यहाँ से मैंने इसके ऊपर पाँच इंच का कपड़ा लगाया है और साइड में से जो है वो तिरछा है, देखिए वहाँ पर कम लिया है मैंने। इस तरीके से जो आसन है वो बढ़ जाएगा ऐसे बैक वाला। और इस तरह से मैंने जो ये बैक पार्ट है और फ्रंट पार्ट है दोनों के जो आसन है इस तरह से जॉइन कर लिए हैं। यहाँ पर निशान जहाँ पर मैं दिखा रही हूँ यहाँ पर मैंने सिलाई लगा ली है दोनों में। देखिए यहाँ पर फ्रंट पार्ट में भी यहाँ पर मैंने सिलाई लगा दी है और जो इसके अंदर प्लेट्स हैं फ्रंट पार्ट के अंदर वो भी मैंने एक एक इंच की यहाँ पर प्लेट्स डाल दी हैं। अब ये इसकी बेल्ट मैं यहाँ पर लगा रही हूँ। इसका जो यहाँ पर वेस्ट है यहाँ पर मेरे सेवनटीन इंचेस मैंने रखा है। इस तरह से मैं यहाँ पर बेल्ट लगा के और इसको पीछे की तरफ ऐसे फोल्ड कर दूँगी। और नीचे भी जो मैंने यहाँ पर कपड़ा काट के रखा हुआ है इसको भी मैं यहाँ पर नीचे अटैच कर दूँगी।
अब देखिए यहाँ पर मैंने इलास्टिक भी इसके अंदर डाल ली है, सिंपली जैसे हम कोई इलास्टिक डालते हैं। इसकी मैं वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर पाई। और उसके बाद देखिए जो ये इसका फ्रंट पार्ट है वो मैं इसके ऊपर इस तरह से रखूँगी। और देखिए इस तरह से दोनों को अगर मिला के हम यहाँ पर स्टिच लगा देते हैं तो ये अंदर जो है ये पूरा का पूरे जो धागे वगैरह हैं वो इसी तरह से यहाँ पर दिखते रहते हैं। लेकिन ऐसा नहीं करना है। मैं क्या करूँगी, इसको इस तरह से पलट कर इलास्टिक के ऊपर इस तरह से दूसरी तरफ फोल्ड कर दूँगी और उसको थोड़ा सा नीचे से मोड़ के इस तरीके से, और फिर इसके ऊपर मैं यहाँ पर स्टिच लगा दूँगी। इस तरह स्टिच लगाने से जब हम इसको पलटेंगे तो ये दोनों तरफ से पूरी फिनिशिंग से यहाँ पर लग जाएगा और उसके ऊपर भी हम फिर सिलाई लगा देंगे। चलिए इसको मशीन पे करके देखते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने दोनों जो हैं, ये नीचे मेरा फ्रंट पार्ट है जहाँ पर मैंने ये आगे वाली जो मैं दो इंच की यहाँ पर पट्टी लगाऊंगी, बेल्ट लगाऊंगी, वो मैंने नीचे लगा रखा है कपड़ा ये यहाँ पर। और इसके बाद जो है ये मैंने इसके ऊपर बैक पार्ट जिसमें मैंने इलास्टिक डाली है वो इस तरह से रख लूँगी। अब दोनों सिरों को मैं अच्छे से जहाँ पर मैंने कपड़ा अटैच किया है मिलाकर और उसके ऊपर से इस तरह से कपड़ा फोल्ड कर दूँगी बेल्ट वाला, और उसको ऐसे नीचे से हाफ इंच जो है मार्जिन का रखते हैं वो फोल्ड करके और इसके ऊपर यहाँ पर स्टिच लगा दूँगी मैं। अब देखिए मैंने यहाँ पर जो है इसके ऊपर Trouser की बेल्ट के ऊपर यहाँ पर स्टिच लगा दी है, ये देखिए दोनों तरफ से यहाँ पर। और अब जब इस कपड़े को हम ऐसे खोलेंगे इस तरह से बेल्ट को दूसरी तरफ, तो ये देखिए अंदर की साइड और बाहर की साइड दोनों तरफ से ये बिल्कुल फिनिशिंग दिखाई देगी। यहाँ पर पूरी कोई भी यहाँ पर धागे वगैरह दिखाई नहीं देंगे, ना ही यहाँ पर इलास्टिक नज़र आ रही है और ना ही किसी प्रकार के थ्रेड्स। इस तरह से देखिए आगे जो बेल्ट मैंने लगाई है इसको भी मैं ऐसे हाफ हाफ इंच का मार्जिन लगा के फोल्ड कर लूँगी और ये मेरे Trouser जो है यहाँ पर तैयार हो। Thank you for watching.